नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है winners institute के mppsc यूट्यूब चैनल पर। आप सभी का मैं उन्नति जैन कक्षा में स्वागत करती हूँ। जल्दी जल्दी शामिल हो जाइए कक्षा में ताकि आज की कक्षा को सही समय पर शुरू किया जा सके। सभी को धन्यवाद, सभी को स्वागत है कक्षा में। जल्दी जल्दी क्लास में आ जाइए ताकि आज की कक्षा को शुरू किया जा सके। जय श्री महाकाल, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। सभी को सादर जय जिनेन्द्र। उम्मीद है सभी स्टूडेंट मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आज इसी उम्मीद के साथ जुड़े होंगे कि आज कक्षा डिस्टर्ब नहीं करेगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। आज का टॉपिक है, आप सभी को पता है, कल की क्लास में मैंने जनवरी और फरवरी के क्वेश्चंस कराए थे। मैं अब मंथ वाइज स्टार्ट कर रही हूँ। तो कल हमने जनवरी और फरवरी का current affairs पढ़ा था। आज की कक्षा में हम जनवरी फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल और मई 2023 का जो भी महत्वपूर्ण current affairs होगा वो आज की क्लास में हम डिस्कशन करने वाले हैं। आप सभी स्टूडेंट अपने अस्त्र शस्त्र तैयार कर लें, लिखते जाइए ताकि आपका ये मंथ भी कंप्लीट हो जाए और आप लोग अच्छी तरीके से तैयारी कर सको। जितने भी स्टूडेंट लाइव क्लास में आए हैं वे सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। ठीक है जी, उम्मीद तो यही है आज क्लास नहीं रुकेगी, मैं भी यही उम्मीद करता हूँ, करती हूँ। ठीक है, एसएससी भोल क्रेजी भोले आपका स्वागत है भाई। चलिए देखना स्टूडेंट्स, टेलीग्राम चैनल पर यहाँ पर आपको सारा जो पीडीएफ है वो यहाँ पे मिल जाएगा। साथ ही साथ स्टूडेंट्स जो सोमवार की कक्षा होने वाली है वो यही कक्षा होगी जो चार कक्षाएं आप लोग के लिए उपलब्ध कराई जा रही है। बिना किसी देरी के हम शुरू करेंगे। पहला प्रश्न, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते? How many total medals has India won in the Asian wrestling championship 2023? उत्तर देना बच्चों, आज थोड़ा सा फास्ट करेंगे। अस्त्र शस्त्र ले लिए हैं, मैंने भी स्टार्ट कर दिया है, जल्दी जल्दी कक्षा को स्टार्ट कर दिया जाए। बोलेंगे जी स्टूडेंट्स, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं, यह आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। अच्छे से उत्तर देना, महत्वपूर्ण प्रश्न है, खेल से संबंधित है, तुम्हारी आंखों से ओझल ना होने पाए ऐसा प्रयास करना। वीडियो लाइक कर दो अगर क्लास में लाइव हो तो। ठीक है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप, कुश्ती चैंपियनशिप। ठीक है स्टूडेंट्स, देखना बच्चों ध्यान से, पूरा पोस्टमार्टम ही कर रहे हैं ताकि हमारे कोई दिक्कत ना हो। कहां पर हुआ था ये? ये स्थान है आस्ताना। कहाँ है ये? कजाकिस्तान।
ठीक है, फिर इसके बाद देखते हैं कि इस प्रतियोगिता में भारत के द्वारा कुल चौदह मेडल जीते गए। भारत ने इस प्रतियोगिता में कुल चौदह मेडल जीते, जिसमें एक मेडल स्वर्ण पदक का था, तीन मेडल रजत पदक के थे और दस मेडल कांस्य पदक के थे। अब हमारी ड्यूटी ये बनती है बच्चों कि जो एक मेडल जो एक मेडल स्वर्ण पदक का था, कम से कम उसका नाम तो याद कर लें, उस खिलाड़ी का नाम तो याद कर लें। एक गोल्ड मेडल किसे मिला था? थोड़ा सा ध्यान से देखना है स्टूडेंट। अमन सहरावत को मिला था। अमन सहरावत को मिला ये। किसके लिए? संतावन किलोग्राम कुश्ती चैंपियनशिप या संतावन किलोग्राम वर्ग के लिए यह मेडल इन, मेडल इनको मिला था। रुपिन, अंतिम और निशा दहिया। सिल्वर मेडल तीन, सिल्वर मेडल तीन, रुपिन को मिला, अमित को मिला और निशा को मिला। निशा दहिया इनका पूरा नाम है। अड़सठ किलोग्राम वर्ग में मिला। ये भी याद रखना, एक महिला है तो याद रखना तो बनता है। जितना परीक्षा में पूछा जाना है उतना हमने लिख लिया है। ठीक है, आंसर क्या है? तो भैया आंसर तो सामने ही लिखा है। कितने मेडल मिले हैं? चौदह मेडल मिले हैं, जिसमें से एक गोल्ड, तीन सिल्वर, दस ब्रॉन्ज। और चूँकि दस खिलाड़ियों के नाम याद करना थोड़ा कठिन है तो जितने कम संख्या है उतने याद कर लो। एक गोल्ड और तीन सिल्वर। किसको? अमन ने गोल्ड जीता, रुपिन, अमित और निशा ने क्या जीता? सिल्वर जीता। भारत ने चौदह जीते, स्थान है अस्ताना कजाकिस्तान। क्लियर है? क्या तुम्हारे अस्त्र शस्त्र में लिखा जा रहा है इतना पूरे जानकारी? याद रखना, अपने नोट्स याद जरूर बना ले। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक दूसरे पर, राष्ट्रीय पंचायती दिवस कब मनाया जाता है? When is national Panchayati day celebrated? 20 अप्रैल, 21 अप्रैल, 24 अप्रैल या फिर 23 अप्रैल? बोलो बच्चों, राष्ट्रीय पंचायती दिवस कब मनाया जाता है? एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में, एक जागरूक नागरिक के रूप में, ये प्रश्न का उत्तर तुम्हें पता ही होना चाहिए। नहीं पता है तो बड़ी दिक्कत है भाई। बोलना।
बिल्कुल। 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को और 24 अप्रैल चौरानवे तक ये जो पंचायती राज दिवस, पंचायती राज अधिनियम है उन्नीस सौ बानवे, वो संपूर्ण भारत में लागू कर दिया गया था। इसके लिए आप सभी को पता है, हमने भाग 9 और 9 ए में संशोधन भी किया था। 9 में पंचायती, 9 ए में आपको नगरीय निकाय की सूचनाएं मिल रही थी। यह जो पंचायती राज दिवस है वो 24 अप्रैल को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इस पंचायती राज दिवस को मनाना कब से प्रारंभ हुआ था, इसका सेलिब्रेशन कब से प्रारंभ हुआ था, तो याद रखना स्टूडेंट 2010 से इसका सेलिब्रेशन शुरू हो गया था। 2010 से इसका सेलिब्रेशन शुरू हो गया था। 2010 में पहली बार यह मनाया गया था। तब प्रधानमंत्री कौन थे? तो तब प्रधानमंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। डॉक्टर मनमोहन सिंह के प्रधानमंत्री काल में पहला पंचायती राज दिवस 2010 में मनाया गया था। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। किस राज्य में बी आर अंबेडकर की 125 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? In which state B R Ambedkar 125 feet tall statue of Ambedkar has been unveiled? Maharashtra, Madhya Pradesh, Chhattisgarh या तेलंगाना? याद करो बच्चों, जब मैंने भारत के सभी स्टैच्यू पढ़ाए थे उस स्टैच्यू में यह प्रश्न भी पढ़ाया था। उम्मीद है आप सभी लोग उत्तर सही देंगे। अगर आपने वो क्लास अटेंड नहीं की है जिसमें मैंने भारत के सभी स्टैच्यूज पढ़ाए हैं, तो प्लीज जाकर के वो क्लास जरूर जरूर अटेंड करिए। ठीक है? बोले बच्चे, बोले। मैंने पढ़ाया है इसलिए मैं पूछ रही हूं। <coughs> बोले। <coughs> सही उत्तर है स्टूडेंट, तेलंगाना में इसका हुआ था, जहां की सीएम है चंद्रशेखर राव। चंद्रशेखर राव, चंद्रशेखर राव के जो बोला जाए उनके काल में यह कार्य किया गया था। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। फेमिना मिस इंडिया 2023 कौन बनी है बताओ? Femina Miss India, who has become Femina Miss India 2023? Sini Shetty, Shinata Chauhan, Nandini Gupta या फिर अदिति शर्मा। अच्छा प्रश्न है, पूछा जा सकता है, थोड़ा सा ध्यान रखना, थोड़ा सा ध्यान रखना, प्रश्न बड़ा लुभावना है। बताएं, बोले। फेमिना मिस इंडिया, बोलेंगी? वेरी गुड कालू, बाकी सभी स्टूडेंट ने भी सही उत्तर दिया होगा, है ना? 59 संस्करण था और इस संस्करण में जो फेमिना मिस इंडिया बनी है वो नंदिनी गुप्ता बनी है, अच्छे से याद रखना। अगले प्रश्न की ओर जाते हैं। Business leader of the decade award से किसे सम्मानित किया गया है? Business leader of the decade award से किसे सम्मान सम्मानित किया गया है? Who has been honoured with the business leader of the decade award? बताएंगे बच्चे। अजीम प्रेमजी, कुमार मंगलम बिरला, मुकेश अंबानी या फिर शिव नादर। अगर आप लोग नोट्स नहीं बना रहे हो तो मैं फिर से बोलूंगी, बिना नोट्स के कुछ ना हो पाएगा, नोट्स बनाइए। बोलेंगे। सही उत्तर है कुमार मंगलम बिरला, जो कि आदित्य बिरला समूह से हैं। आदित्य बिरला समूह से है। इनको business leader of the decade award से सम्मानित किया गया है। याद रखना है ना, गलती देख रही हूं मैं, कई लोग गलती कर रहे हैं, पर मेरा आज मूड नहीं है आपको डांटने का, है ना। मैं बस इतना चाहती हूँ कि आप लोग सही सही चीजें पढ़ लो, बस इतना चाहती हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक छठवें पे। चर्चा में रही खिलाड़ी शैली सिंह, शैली सिंह किससे संबंधित है? In the player in discussion related to Shaili Singh, लंबी कूद, कुश्ती, तीरंदाज या फिर निशानेबाज। परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, खिलाड़ी और खिलाड़ी के खेल आपसे पूछे जाते हैं। आपसे सिर्फ प्रश्न पूछा जा रहा है कि शैली सिंह किस खेल से संबंधित हैं। बोलेंगे बच्चे, मारो तुक्का, मान लिया, खुशी मिल गई। पढ़ोगे तभी प्रश्न सही निकल सकते हैं, नहीं तो सिर्फ तुक्का है और तुक्का गलत है। पढ़ लेना, लंबी कूद से संबंधित है, शैली सिंह यूपी से है। अंडर 19 लंबी कूद की, लंबी कूद की शीर्ष खिलाड़ी है। अंडर 19 लंबी कूद की शीर्ष खिलाड़ी है, याद रखना स्टूडेंट्स।
क्लियर? आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक सातवें पे कि राष्ट्रीय पंचायती पुरस्कार 2023 के तहत सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के रूप में किसे चुना गया? Who has selected as the best district panchayat under the national panchayat award 2023? Ganjam जिला पंचायत, बोनाईगढ़ जिला पंचायत, अनूपपुर जिला पंचायत या अकोला जिला पंचायत। अगर आप सभी ने वो वाला सेशन देखा है जिसमें मैंने सारे पुरस्कार और सम्मान पढ़ाए हैं, उस पुरस्कार सम्मान सेशन में मैंने ये क्वेश्चन भी पढ़ाया है। उम्मीद है आप सभी स्टूडेंट थोड़ा तो याद करके पुराना लिख सकते हैं। बोले, पढ़ा चुकी हूं मैं इसलिए पूछ रही हूं। वेरी गुड। चूंकि प्रश्न में पूछा गया है सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत, तो सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत कौन सी है? गंजम जिला पंचायत है। ये गंजम जिला पंचायत उड़ीसा की है, याद रखना बच्चों, उड़ीसा राज्य की जिला पंचायत है जिसे सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत का पुरस्कार 2023 में मिला है। आप सबको याद रखना है। ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत अगर पूछे तो याद रखना है स्टूडेंट, ग्राम पंचायत के लिए कपिलो झारखंड है, इसे सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का अवार्ड मिला है। सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का अवार्ड मिला है, याद रखोगे। जितने भी स्टूडेंट आपस में बात कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट को या तो ब्लॉक कर दिया जाएगा, क्योंकि आपके कमेंट के कारण बाकी बच्चे डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो आप लोग एक, मैं एक ही वार्निंग दूंगी, दूसरी भी नहीं दूंगी। अगर आपको कमेंट सेक्शन में बात करना है तो आप लोग इस क्लास को छोड़ सकते हो, क्योंकि यह क्लास mppsc के स्टूडेंट या फिर ऐसे स्टूडेंट के लिए है जो अपने लाइफ में कुछ अच्छा करना चाहते हैं, सीरियस है अपने लाइफ के प्रति। ऐसे कोई भी स्टूडेंट के लिए नहीं है जो इस प्लेटफॉर्म पर आकर के कमेंट सेक्शन में बातें करे। ठीक है, एकदम सीरियस रहो, क्योंकि एक बड़े परीक्षा की तैयारी कर रहे हो। मजाक को मजाक में नहीं लीजिए एग्जाम को, एग्जाम सीरियस लो, समय कम बचा है आपके पास। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ओरियन युद्ध अभ्यास 2023 का आयोजन भारत और किस देश के बीच में शुरू किया गया? Orion exercise 2023 was started between India and which country? Japan, France, दक्षिण कोरिया या फिर चीन? बोलेंगे बच्चे। ओरियन युद्ध अभ्यास ये भी मैं पढ़ा चुकी हूँ। क्यों पढ़ा चुकी हूँ? क्योंकि मैंने युद्धाभ्यास की भी एक क्लास ले चुकी है, तो ऑब्वियसली बात है जब मैंने टॉपिक वाइज क्लास ली थी तब मैंने आपको बहुत सारी चीजें कंफर्म कर दी थी, पढ़ा दी थी। उम्मीद है आपको ये भी याद होगा। किसके बीच में हुआ था स्टूडेंट्स? भारत और फ्रांस के बीच में ओरियन युद्धाभ्यास 2023 का आयोजन किया गया था। प्रश्न क्रमांक है नौवां, अंडर 20 स्कूरर वर्ल्ड कप की मेजबानी के लिए किस देश को चुना गया है? अमेरिका, जर्मनी, पुर्तगाल या अर्जेंटीना? बताएं, अंडर 20 स्कूरर वर्ल्ड कप की मेजबानी के लिए किस देश को चुना गया है? बोले बच्चे।
बोलेंगे सबके सब। बोले। जी, सबने पढ़ा हुआ है ये भी। कहां पर आयोजित की जाएगी? Under twenty soccer world cup Argentina में आयोजित किया जाएगा। अगला है, यूक्रेन के राष्ट्रपति बोल, वोलोदिमीर जेलेंस्की को किस देश के राष्ट्र सम्मान Order of the White Eagle से सम्मानित किया गया है? Ukrainian president Zelensky has been honoured with which country's highest honour Order of the White Eagle? Spain, Portugal, Australia और पोलैंड। ये प्रश्न मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, उम्मीद है आप सभी को याद होगा। बताना जरूर, मैंने पढ़ाया है, सब पढ़ा रखा है मैंने। जब टॉपिक वाइज लिया, अगर किसी ने पुराने सेशन ना देखे हो प्लेलिस्ट में जाके पूरे पुराने सेशन देख लो, नोट्स बना लो, क्योंकि मैं पढ़ा चुकी हूँ, इसलिए मैं दावे के साथ मुझे याद भी रह रहा है कि मैं पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, वेरी गुड। और आंसर्स भी आपके बता ही रहे हैं। पोलैंड का जो अवार्ड है व्हाइट ईगल यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की को मिला है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक ग्यारहवें पे। राष्ट्रीय सिविल सेवा दस दिवस कब मनाया जाता है? When is national national civil service day celebrated? 20 अप्रैल, 21 अप्रैल, 23 अप्रैल या 24 अप्रैल? जल्दी जल्दी बताओ सिविल सेवकों, सभी भावी प्रशासनिक अधिकारियों बताओ तुम्हारा दिवस कब मनाया जाता है। और साथ में मुझे बताना father of civil service, father of civil services किसे कहा जाता है, ये भी लगे हाथ बता ही देना। बोलेंगे बच्चों, मैं लेट नहीं हो गई बेटा, मैं तो टाइम पे ही क्लास ले रही हूँ, आप लेट हो गए आने में। ठीक है, जो जितने भी नए स्टूडेंट जुड़े हैं यहीं से शुरू कर दो पढ़ना। 21 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस। और father of, very good Praveen, very good, father of civil service Cornwallis है, याद रखना कॉर्नवालिस। परीक्षा में पूछा जाए तो बता देना उसको कि भारत में father of civil service Lord Cornwallis को कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक बारहवें पे कि फीफा के अध्यक्ष के रूप में फिर से किसे चुना गया है? Who has been re elected as the president of FIFA football association?
Alexander Ceferin, Laverne Malkart, Gianni Infantino या ग्रेग क्लार्क। बोलो, मैंने ये भी पढ़ा दिया है, मैंने हर प्रश्न पढ़ा दिए हैं। इसका मतलब है मैंने पहले टॉपिक वाइज पढ़ाए, अब मैं मंथ वाइज पढ़ा रही हूँ। तो भाई वही हुआ होगा ना जो हुआ होगा, तो बस यही हुआ है, ठीक है। और आप सभी के जो उत्तर आ रहे हैं वो उस बात पे और दावा कर रहे हैं कि जी मैम पढ़ा दिया है। बताएं, जियानी इन्फेंटिनो को फीफा का अध्यक्ष चुना गया है और पुनः अध्यक्ष चुना गया है। ये जो है ये स्विस इटालियन, स्विस इटालियन फुटबॉलर भी रह चुके हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक तेरहवें पे। हाल ही में 2023 का एबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? एबेल पुरस्कार बताओ भैया, मैथ्स का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है क्या? मैथ्स के क्षेत्र में दिया जाता है। Who who has recently awarded the Abel Puraskar 2023? Louis Caffarelli, Dennis Parnell, Jean Pierre या एस आर वर्धन? बोलो बच्चों, बोले किसे गणित का नोबल, जिसे क्या कहा जाता है, गणित का नोबल पुरस्कार कहा जाता है, यह किसे दिया गया? यह किसे दिया गया? बोलेंगे very good very good, Louis Caffarelli हम पढ़ चुके हैं, है ना। याद मैं बार बार बोल रही हूँ, प्लेलिस्ट में जाके पुराने वीडियोस जरूर देख लेना, जिसने अभी तक नोट्स ना बनाए हो वहां से बना लेना भाई। प्रश्न क्रमांक चौदहवां, दुनिया के सबसे लंबे रेलवे स्टेशन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? Where was the world largest railway platform inaugurated? Hubli, Kollam, Kharagpur या गोरखपुर? परीक्षा प्रश्न में आ जाए तो मुझसे बोलना मत कि मैम आया और आपने पढ़ाया नहीं, मैं पढ़ा चुकी हूँ और चांद सितारे भी इस प्रश्न में लगा चुकी हूँ। अब तुम्हारे उत्तर की परीक्षा में प्रतीक्षा में हूँ कि दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ पर बनाया गया है, और यह प्रश्न भी हमने टॉपिक वाइज भी डिस्कशन किया है। बोलेंगे दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म, वेरी गुड, कौन सा है? हुबली रेलवे प्लेटफॉर्म है। याद रखना इसकी जो लंबाई है वो स्टूडेंट 1507 मीटर है। कितनी है बच्चों? 1507 मीटर है। क्लियर?
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। प्रित्जर पुरस्कार या फिर प्रित्जर आर्किटेक्चर के लिए दिया जाता है, है ना। यह पुरस्कार 2023 का किसे दिया गया? Who was awarded the 2023 Pritzker architecture prize? Sheela Shri Prakash, Balkrishna Doshi, sir David Alan Chipperfield या फिर सतीश गुजराल। बोलो, क्या ये प्रश्न भी हमने पहले डिस्कशन किया है? यस और नो? बोले बच्चे। क्या होगा उत्तर? मैंने पढ़ाया है डेविड एलन चिपरफील्ड को प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 से नवाजा गया और ये कहाँ से है? लंदन से या यूके से इनका संबंध है। आर्किटेक्चर के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक सोलवा, रायसीना डायलॉग। अच्छा प्रश्न है, परीक्षा में पूछा जा सकता है, चांद सितारे लगा दो। रायसीना डायलॉग के आठवें संस्करण का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? बताइए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा, कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा या फिर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा। रायसीना डायलॉग का जो उद्घाटन है वो किसके द्वारा किया गया? बोले। हाँ जी, रायसीना डायलॉग के आठवें संस्करण का उद्घाटन। बड़ा क्लियर प्रश्न है, उत्तर अच्छे से देना। रायसीना डायलॉग के आठवें संस्करण का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? बोलेंगे भाई, कोई भी ऐसे कार्यक्रम होंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आएंगे और उसका उद्घाटन करके चले जाएंगे। यह जो सम्मेलन है या जो डायलॉग है वो 2016 से शुरू हुआ था और भारत की विदेश नीति को और बढ़ाने के लिए संबंधित था। भारत की विदेश नीति प्रोत्साहित के लिए था।
क्लियर बच्चे? चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, प्रश्न क्रमांक सत्रहवें पे, प्रधान, प्रथम BBC para sports woman of the year 2022 का खिताब किस भारतीय खिलाड़ी को दिया गया था? Which Indian player has been given the title of the world first BBC para sports woman of the year 2022? Bhavina Patel, Lovlina Borgohain, PV Sindhu या एमसी मैरी कॉम? बोलो बच्चों। अच्छा प्रश्न है, परीक्षा के लिए पूछा जाने वाला प्रश्न है। BBC para sports woman of the year 2022 किसे दिया गया? <coughs> बोले, किसको दिया गया? बोले बोले बोले, किसको दिया गया स्टूडेंट्स? भाविना पटेल को दिया गया, जो कि टेबल टेनिस खेल से संबंधित है, टेबल टेनिस खेल से संबंधित है। अवनी लखेरा का भी नाम इसमें आता है, तो ये भी नाम आप लोग को याद रखना पड़ेगा। अगर सुपर वुमन के लिए बोले तो मीराबाई चानू को भी यह पुरस्कार दिया गया है। सुपर वुमन, पैरा नहीं है, मतलब दिव्यांग नहीं है, super woman of the year, of the year का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो याद रखना मीरा बाई चानू को, मीराबाई चानू को यह पुरस्कार मिला है। याद रखेंगे क्या? बोले। चलिए आगे बढ़ाएँगे बच्चे क्लास। क्वेश्चन नंबर अठारहवां, चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का स्थान कौन सा है? What is India's rank in the electric electoral democracy India 2023? 108, 80, 81 और 100। बोले जी। चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का स्थान कौन सा है? जी, यह जो लोकतंत्र सूचकांक है वो किसके द्वारा निकाला जाता है? लिबरल डेमोक्रेसी के द्वारा निकाला जाने वाला सूचकांक है। याद रखना स्टूडेंट, 2022 में हमारा स्थान सौवा था, अब हम और लुढ़क चुके हैं और 2023 में हमारा स्थान 108 आ गया। ये उस देश की कंडीशन है जो कि संपूर्ण विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, जिसके पास सबसे बड़ा लिखित संविधान है। वहां पर चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का स्थान 108वां है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक 19। हाल ही में सतीश कौशिक का निधन हो गया, वे एक पेशे से कौन क्या थे? Recently Satish Kaushik passed away, he belong to which profession? राजनीति, पत्रकार, खेल या अभिनेता? सभी ने, सभी जानते हैं और उम्मीद है ये सभी लोग उत्तर भी दे रहे होंगे। बताओ सतीश कौशिक क्या थे? वेरी गुड। सतीश कौन थे? सतीश कौशिक अभिनेता थे। अच्छी पिक्चर बनाई है इन्होंने, मोटे मोटे हंसी मजाक किया मासूम से। नेपाल के नए राष्ट्रपति के रूप में कौन चुने गए हैं? Who was elected elected as a new president of Nepal? Ramchandra Paudel, Ramvaran Ramvaran Yadav, Vidya Devi Bhandari या फिर मातृका प्रसाद कोई कोईराला। बोलेंगे बच्चे। जी क्या उत्तर है आपका? वेरी गुड, रामचंद्र पौडेल नेपाल के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। प्रश्न क्रमांक इक्कीसवां, भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया प्रमुख कोच किसे नियुक्त किया गया है? Who has appointed as the new head coach of the Indian men's hockey team? Craig Fulton, Graham Reid, Siegfried Ekman या फिर मैक्स काल्डास। बोले बच्चे, ये भी मैं पढ़ा चुकी हूँ, मैं क्या ही क्या बोलूँ। अब मैं जब आपके एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आएंगे तब भी मैं बोलूंगी कि ये मैंने पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है? बताएं। हाँ जी, यूनिट एट के नाम से ही प्लेलिस्ट बनी है तो यूनिट एट में ही मिल जाएगी। ठीक है, सही उत्तर है बच्चे क्रैग फुल्टन, जो कि साउथ अफ्रीका से संबंधित है। साउथ अफ्रीका से संबंधित है, याद रखना। प्रश्न क्रमांक बाईस, Bharat petroleum corporation limited BPSCL Maharatna company के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the chairman of Maharashtra Maharatna company Bharat petroleum corporation limited? G Krishna Kumar, Nalin Singhal, G Rajkumar या विनोद अग्रवाल? बोलेंगे बच्चे, बोले। क्या उत्तर है? वेरी गुड, सही उत्तर है जी कृष्ण कुमार को बीपीसीएल महारत्न कंपनी का नया जो है अध्यक्ष चुना गया है। प्रश्न पूछा जा सकता है, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, 2023वां प्रश्न है, हाल ही में भारत के पूर्व न्यायाधीश का निधन हो गया है, वो कौन है जिनका रिसेंटली डेथ हो गया हो? Recently former justice of India passed away. न्यायाधीश A M Ahmadi, Kailash Nath Wanchoo, M Hamidullah Beg, K S Venkat Ramaiah. बोलेंगे स्टूडेंट्स, बोले। ध्यान से पढ़े प्रश्न, मैं साइड में हो गई हूं अगर आपको लिखना है तो। हाल ही में किस भूतपूर्व न्यायाधीश का निधन हो गया है? भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश का निधन हो गया, वे कौन थे? हाल ही में भारत के भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश का निधन हो गया, वो कौन से थे? बोले न्यायाधीश ए एम अहमदी जिनका निधन हुआ है, A is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
Vipin the man behind the uniform पुस्तक के किसके द्वारा लिखी गई है? The book Vipin the man behind the uniform has been brought out या राइट आउट बाय रचना विष्ट रावत, हेमंत रावत, रचना शर्मा या फिर विकास कुमार रावत। बोले बच्चे। Vipin the man behind the uniform पुस्तक के लेखक कौन है? वेरी गुड, कुछ स्टूडेंट बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हैं। सही उत्तर क्या होगा बच्चों? रचना विष्ट रावत के द्वारा Vipin the man behind uniform पुस्तक की लेखन की गई है। मैम आपकी कल क्लास है क्या? जी हाँ, कल हमारी पाँच बजे से शाम को पाँच बजे से रात्रि आठ बजे तक मैराथन क्लास है। mppsc चैनल पर मैराथन क्लास है। लगातार मैं तीन घंटे आपको current affairs पढ़ाने वाली हूँ। कम से कम मैं एक सौ बीस प्रश्न करवाऊंगी आपको तीन घंटे में। उम्मीद है सभी स्टूडेंट उस क्लास को देखेंगे और अपने संडे को और प्रोडक्टिव बनाएंगे। ठीक है, दुनिया की पहली ट्रांसजेंडर जॉर्जिना सांसद जॉर्जिना बेयर का पैंसठ साल की उम्र में निधन हो गया है। ये किस देश से संबंधित थी? दुनिया की पहली ट्रांसजेंडर सांसद जॉर्जिना बियर किस देश की सांसद थी? बोले बच्चे, आना सब लोग कल, मैं इंतजार करूंगी तुम्हारा, ठीक है। यूट्यूब पर ही क्लास है, इसी चैनल पर क्लास है, मैराथन है, शाम को पाँच बजे से रात्रि आठ बजे तक। सभी ने सही उत्तर दिया है, उत्तर सही है न्यूजीलैंड। आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक 26 पे, विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? बोलेंगे बच्चे। मैम दही बड़े भी रखना क्लास में, भूख मुझे लग रही है और खाने की बातें तुम लोग कर रहे हो, हैं? बोलो उत्तर। जी, current affairs का भंडारा है कल, ठीक है। विश्व वन्य जीव दिवस तीन मार्च को मनाया जाता है, जिसका वन्य जीव संरक्षण के लिए साझेदारी, वन्य जीव संरक्षण के लिए साझेदारी, ये 2023 का थीम था।
2023 की यह थीम थी विश्व वन्य जीव दिवस के लिए या विश्व वन्य जीव के लिए साझेदारी। याद रखना स्टूडेंट्स, वन्य जीव कोष याद रखना जिसको डब्ल्यू डब्ल्यू एफ कहा जाता है, wild life, world wild life fund, विश्व वन्य जीव कोष की जो स्थापना की गई थी वो 29 अप्रैल 1961 को की गई थी, याद रखना बच्चों, ठीक है, याद रखना ये पर्यावरण से संबंधित है, परीक्षा में पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, प्रश्न क्रमांक 27, फिक्की के नए महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? महासचिव पूछ रहा है, न्यू चीफ सेक्रेटरी या सेक्रेटरी जनरल के बारे में पूछा जा रहा है। Who has appointed as the new secretary general of FICCI? Ashlesh Pathak, Dilip Chinoy, Dinesh Kumar या फिर संजीव कपूर। बोलेंगे बच्चे, बोले बोले, बिल्कुल सही, सही उत्तर है स्टूडेंट शैलेश पाठक को फिक्की का नया महासचिव बनाया गया है। प्रश्न क्रमांक है 28, सिपरी, ये परीक्षा में पूछा जाना चाहिए, इन्वायरमेंट रिलेटेड जो क्वेश्चन होंगे वहां पे ये पूछा जाना चाहिए। SIPRI, Stockholm International Peace Research Institute report 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश कौन है? दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक, और मैं यही पूछ सकती हूँ साथ में कि सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश कौन है? ये दोनों ही प्रश्न आपसे है, आप लोग मुझे उत्तर दें भाई। सबसे बड़ा हथियारों को लाता कौन है और देता कौन है? अरे यूक्रेन इतना छोटा सा कहाँ ही लगे तुम होते तो क्या ही हो जाता। अफगानिस्तान बोल रहे हैं कई लोग, वेरी गुड। सबसे ज्यादा जो हथियार आयात होते हैं स्टूडेंट, सबसे बड़ा आयातक जो देश है वो कौन है? वो है आपका भारत। और देता कौन है स्टूडेंट? यूएसए। तो दिए गए प्रश्न का उत्तर क्या होगा बच्चों? चूंकि इसमें आयातक पूछा गया है तो भारत सबसे ज्यादा हथियार मंगाता है। मुझे ये समझ में नहीं आता कि यूज कहाँ करता है, ठीक है, अगर आपको पता हो तो जरूर बताना कि यूज कहाँ करता है। अगला, निम्न में से किस पुस्तक के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है? For which of the following books has the International Booker Prize 2023 been awarded? बोलेंगे स्टूडेंट्स, बोले बच्चे, बोले। जी सही उत्तर है बच्चों, टाइम शेल्टर वह बुक है जिसे मैन बुकर पुरस्कार मिला है। याद रखना, यह पहले बुल्गारिया भाषा का उपन्यास है जिसका अंग्रेजी में रूपांतरण जो किया गया था, अंग्रेजी रूपांतरण किया गया था वो एंजोली के द्वारा किया गया था। क्लियर स्टूडेंट्स? साथ ही साथ याद रखना किस लेखक कौन है, लेखक भी पूछना ही चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, है ना। याद रखना जॉर्जी, जॉर्जी गोस्पोडिनोव इसके लेखक थे। मान बुकर पुरस्कार या अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जो शुरू हुआ था बच्चों, वो शुरू हुआ था 2005 में।
2022 में भारत की लेखिका गीतांजलि श्री को यह पुरस्कार दिया गया था। गीतांजलि श्री को यह पुरस्कार दिया गया था टॉम ऑफ सैंड के लिए। टॉम ऑफ सैंड के लिए। इतना तो पोस्टमार्टम याद करना ही पड़ेगा। जैसा नाम है वो तुम्हारे सामने है। बोलो, इतना पोस्टमार्टम क्लियर है? लिख रहे हो क्या? बताना। टेक्निकल भैया के डर से मैसेज लिखने के बाद तुरंत डिलीट कर दिए जा रहे हैं। हाँ, पढ़ लो रे, यही तुम्हारी नैया पार लगाने वाले और कुछ भी नहीं लगाने वाला है। जिंदगी में कोई भी नहीं है जो तुम्हारे लिए एक रोटी भी फ्री की दे सके। अभी मिल रही है क्योंकि आप लोग अभी विद्यार्थी हो, स्टूडेंट हो। अभी जैसे ही उम्र पूरी होगी क्या करोगे? है कोई दूसरा व्यवसाय, धंधा पानी? पढ़ना ही है अभी हमारे पास ऑप्शन, तो ध्यान लगा के पढ़ लो, ज्यादा बेहतर है। अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है आज का, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन किस राज्य में किया जा रहा है? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन किस राज्य में किया जा रहा है? In which state is the Khelo India University Games being organised? बोले बच्चे, बोले। वेरी गुड, <laughs> उत्तर प्रदेश में इसका आयोजन किया जा रहा है। वेरी गुड। एक और प्रश्न लेना चाहूंगी मैं, क्वाड शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? Which country will be host the Quad Summit 2024? Australia, Bharat, Japan या यूनाइटेड स्टेट? बोलो बच्चे, हम भी कोचिंग चलाएंगे इंदौर में आके। बस तुमने सेकंड सोच ही लिया, अब तो कुछ बचता ही नहीं है। क्या बोला जाता है स्टूडेंट? चतुर्भुज सुरक्षा संवाद। कौन कौन है इसमें? इंडिया है, जापान है, यूएसए है और ऑस्ट्रेलिया है। याद रखना बच्चों कि इसका जो 2023 का हुआ था और जो 2024 का हुआ था, 2024 का भारत में होने वाला है, इसलिए दिए गए प्रश्न का सही उत्तर होगा भारत। और जो 2023 का हुआ था वो ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, इसलिए ये भी आपको ध्यान में रखना है। Clear students?
ठीक है, चलिए इतना ध्यान रखना कि कुछ क्वेश्चंस और मैं छोड़ के जा रही हूँ, ये क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं। करीब आपके पास 10 प्रश्न और मैं छोड़ के जा रही हूँ, उम्मीद है आप सभी 10 प्रश्न जरूर लगाएंगे। साथ ही साथ मैंने कल कुछ होमवर्क दिया था, कल होमवर्क में जो दिया था, जिनने भी कल का होमवर्क चेक किया है या फिर किया है, वो है यूजर <coughs> ईसी, आरती अहिरवार, है ना, और आ, आशा सूर्यवंशी, ये स्टूडेंट ने होमवर्क किया था। कल का होमवर्क जो आपके लिए है वो है निर्मला सीतारमन के द्वारा 2023 में कौन से क्रम का बजट पेश किया गया, बांग्लादेश के वर्तमान राष्ट्रपति, लाडली बहना योजना की शुरुआत तिथि, यू नाइनटीन महिला विश्व कप टी ट्वेंटी में 2023 कौन जीता, प्रधानमंत्री आवास योजना किस वर्ष शुरू हुई। ये आपके आगामी पांच क्वेश्चन है जो कि आप मुझे सोमवार के लिए मैं आपका नाम लाऊंगी यहाँ पे, जितने भी स्टूडेंट देंगे। अगर स्टूडेंट अगर आप लोगों को नवरात्रि उत्सव का लाभ उठाना हो तो कुछ विशेष कोर्सेज पे, जैसे कि mppsc की टेस्ट सीरीज पर तीन सौ निन्यानवे का आपको यहाँ पर फायदा मिल रहा है, आप वो भी ले सकते हैं। स्टूडेंट थोड़ा सा ध्यान से देखना, mppsc एग्जाम स्पेशल तीन घंटे की महा मैराथन है जो कि एक अक्टूबर से शुरू हुई है, हर रविवार शाम पाँच बजे लगाई जा रही है। इसमें आपको कल है बाईस अक्टूबर और बाईस अक्टूबर को शाम को पाँच बजे से आठ बजे तक लगातार हम पढ़ने वाले हैं current affairs. तो उम्मीद है आप लोग कल सभी उपस्थित होंगे, है ना। ठीक है, कल आप लोग सभी उपस्थित होंगे और तीन घंटे की महामैराथन को अटेंड जरूर करेंगे। साथ ही साथ स्टूडेंट mppsc का free F L T full line test जो है वो कल सुबह दस बजे है, एप्लीकेशन पे है, तो ध्यानपूर्वक इस टेस्ट को जरूर जरूर देना। ठीक है, बाकी सबकी जानकारी ये है कि कुछ किताबें भी लॉन्च हो चुकी हैं, mppsc से संबंधित किताबें हैं, आप इन किताबों को ज़रूर देख सकते हैं। सारी क्लास का पीडीएफ चाहिए हो तो TheWiNNERSInstitute के ऑफिशियल चैनल पर मिल जाएगा। और अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक कर देना, कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग पढ़ाई करें ताकि हर कोई अपने लक्ष्य तक पहुंच सके। आप सभी को अगर आज का सेशन लगा है तो अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मैं आपको कल रविवार को शाम को पाँच बजे मिलूंगी, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद।